नमस्कार दोस्तों, आज बड़े हम बताने वाले हैं आपको HPPSC हमीरपुर का फॉर्म कैसे आप फिल कर सकते हो, Himachal Pradesh public service commission Shimla, और online कैसे अप्लाई कर सकते हो और User id Password आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। इसमें तो कंप्लीट इस वीडियो में डिटेल में बताएंगे। तो आपके फ़ोन में दो ब्राउज़र होने चाहिए, मोबाइल फ़ोन से आप कैसे भर सकते हो, एक तो गूगल क्रोम और दूसरा फायरफॉक्स, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो कम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा, इससे आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। हालांकि हमने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई थी इसके रिगार्डिंग, बट ये वीडियो हम बना रहे हैं जो कि लैंडस्केप में बना रहे हैं नाइन इंटू सिक्सटीन रेशो में, ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे मोबाइल में, क्योंकि उसमें दिखाई नहीं दे रहा था उस वीडियो में। तो इसको अब डालेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए हम मेन स्क्रीन में आ जाते हैं मोबाइल फ़ोन की, ताकि आपको समझ आ जाए कैसे भरना है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा कैंसिल कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास गूगल क्रोम है, दूसरा ब्राउज़र आपको बोला ये फायरफॉक्स है, दोनों की हेल्प आपको लेनी पड़ेगी। या तो पहले ही आप फायरफॉक्स में लॉगिन हो जाइए, फायरफॉक्स से ही भरिए या तो गूगल क्रोम से भरिए, ठीक है। तो हम गूगल क्रोम से पहले अप्लाई कर लेते हैं, हम फिर बाद में थोड़ा सा चेंज करेंगे। आप फायरफॉक्स में ही या तो भर सकते हैं फॉर्म, या तो लेटेस्ट वर्जन गूगल क्रोम का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हम गूगल क्रोम पे यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो ये ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए हम अपने ब्राउज़र में आ गए। तो यहाँ पे सर्च बार में हम सर्च करेंगे HPPSC, देखिए H P P S C dot H P dot G O V dot in website हमने सर्च करनी है। हमारे पास डायरेक्टली आ रही है, अगर आपके पास नहीं आती है तो आप जो कि मेन ब्राउज़र पे जो कि बाहर जाओगे HPPSC लिख के, तो जो भी पहले नंबर पे आपको लिंक मिलेगा उस पर आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा यूज़र इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपने देखिए नीचे नीचे जाना है, अदरवाइज़ आप यहाँ पे डेस्कटॉप साइट भी ओपन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे तीन डॉट दिए गए हैं ऊपर से, तो फिर आपको डेस्कटॉप साइट वाला दिखाई देगा। तो यहाँ पे अप्लाई online पे आपने क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अप्लाई online पे आपने जैसे ही क्लिक करा तो यहाँ पे online रजिस्ट्रेशन जो कि पहले नंबर पे दिया इस पर क्लिक कर देना है। तो फिर आपके पास एक ऐसा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फिर यहाँ पे आपने नीचे नीचे स्क्रॉल करना है, तो फिर यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे हम क्लिक कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए फिर इनकी आ गई है। तो यहाँ पे देखिए सबसे मेन, तो सबसे पहले आपने अपनी मेल आईडी डालनी है, या तो आप प्रीवियस वीडियो हमारी देख लीजिएगा जिसमें हमने आपको बताया हुआ है, सिक्सटीन बाई नाइन रेशो में है वो। मेल आईडी आपके पास होनी चाहिए, कंपलसरी है। फिर आपने अपना मोबाइल नंबर डालना है। फिर यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन आपने चूज़ करना है कोई भी। तो यहाँ पे देखिए security question which is your pet name, या तो फेवरेट चाइल्ड जो कि आपका चाइल्डहुड यहाँ पे फ्रेंड है, फेवरेट फ्रेंड, उसके बारे में आपने यहाँ पे क्वेश्चन चूज कर लेना, फिर उसका आंसर नीचे देना है, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। देखिए पासवर्ड आपने ऐसे चूज करना है, जो आपका नाम हो गया, साथ में वर्ड भी आने चाहिए, वन टू थ्री लेटर जो कि आपने चूज़ करने हैं लेटर, और फिर जो कि स्पेशल करेक्टर होता है एट द रेट वो भी यूज़ करने हैं। जैसे कि अगर आपका नाम, अगर इजी पासवर्ड आप रख सकते हैं, थोड़ा सा रोशनी है तो यहाँ पे रोशनी वन टू एट ऐसा लिख सकते हो, कैपिटल में कुछ स्मॉल में लेटर हो गए उनको शामिल करना। जैसे कि मैं आपको बता दूं अंदाजन आर ओ रोशनी का है तो आर कैपिटल कर दीजिए, रोशनी लिखिए, फिर वहाँ पे परसेंटेज लगा लीजिए, फिर वन टू लिखिए, फिर एट द रेट साथ में लगा लीजिए। तो जो कि एट द रेट परसेंटेज जो कि एट हुआ ये स्पेशल करेक्टर हो गए, जो कि लेटर हो गए आपके, रोशनी लेटर हो गया, एक अपर रो से लोअर रो से होम रो वगैरह से जो कि होता है, और बाकी आपका वन टू थ्री जो कि यहाँ पे वर्ड से आ गया। तो ठीक है, शब्दों में जो कि और अंकों में जो कि आपको पासवर्ड लिखना और special character at the rate percentage lower hyphen hyphen जो कि यहाँ पे वो वाला हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने दिया भी हुआ है इंस्ट्रक्शन कि आपको एट से पंद्रह वर्ड के बीच में चूज करना है, वही पासवर्ड आपने नीचे री एंटर कर देना है। अगर आपका पासवर्ड फिर भी नहीं सेंटर होता, जो कि लेटर में प्रॉब्लम आ रही है, तो एक देखिए क्यू वाली रो होती है स्टार्टिंग, एक ए से स्टार्ट होती है, एक जेड से स्टार्ट होती है, तो इन तीनों रो से आप वर्ड को देखिए आपके नाम में आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो एक आधा इनसे भी शामिल कर लीजिएगा। अगर दो रो से आ रहा है तो तीसरी रो से भी कर लीजिएगा, फिर आपका पासवर्ड ज़रूर बन जाएगा। बाकी आपने यहाँ पे एंटर सिक्योरिटी की पे क्लिक कर देना है, उसके बाद यहाँ पे I agree पे क्लिक कर देना है, फिर आपके यहाँ पे रजिस्टर हो जाएगा। तो आपको डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए देखिए, तो मैं आपको बता दूँ, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए जो कि सबसे मेन है टेंथ का पीडीएफ फाइल सर्टिफिकेट की, जो कि होनी चाहिए आपकी यहाँ पे 500 के बी से नीचे, जो कि आपकी अपलोड होगी वहाँ पे, जो कि सबसे कंपलसरी है टेंथ का यहाँ पे सर्टिफिकेट आपका। बाकी आपके पास जो कि डॉक्यूमेंट्स है प्लस टू का हो गया, डिप्लोमा, डिग्री और भी जो डॉक्यूमेंट्स है, लो इनकम ई डब्ल्यू एस, वो बाद में भी आप अपलोड कर सकते हैं, बट आपको टेंथ का डॉक्यूमेंट तो चाहिए ही चाहिए सर्टिफिकेट, और जितनी भी इन्फॉर्मेशन है बाकी वो आपके पास होनी चाहिए। तो टेंथ की आपके डॉक्यूमेंट की पीडीएफ फाइल आपको लगेगी सर्टिफिकेट की, जो कि आपके थर्ड स्टेप में अपलोड होगी। तो यहाँ पे रजिस्टर करने के बाद आप चले जाओगे, कौन से स्टेप पे चले जाओगे वो भी आपको मैं बता देता हूँ। जैसे ही आप रजिस्टर करते हो ना तो आप फिर यहाँ पे आ जाओगे, आपने आना है लॉगिन पे, तो यहाँ पे आपने अपनी मेल आईडी डाल देनी है और पासवर्ड डाल देना है, फिर एंटर कैप्चा कर देना है, फिर लॉगिन कर देना है। ठीक है, बाकी यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, इन्होंने यहाँ पे देखिए स्टेप भी स्क्रॉल हो रहे हैं ऊपर कि कौन कौन से स्टेप करें। देखिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन जो कि आपका कंप्लीट हो गया है, उसके बाद सेकेंड स्टेप यहाँ पे आता है जो कि कंप्लीट योर प्रोफाइल, जो कि सबसे मेन है, आपने अपना एड्रेस वगैरह डालना है। और थर्ड है यहाँ पे विजिट एडवर्टाइजमेंट के लिए आपने विजिट करना है, जो कि आपको लो आएगी, लोअर पे जाके होम पे होम पेज पे होगी तो उस पर क्लिक करना, उसके बाद पे फी कर देना, आपकी हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल होगी, तभी आपके पास थर्ड और फोर्थ स्टेप आएगा, वरना तो आप पहले और दूसरे, पहला स्टेप तो आप होगे, दूसरे स्टेप में फंसे रहोगे। तो अब यहाँ पे हम लॉगिन करके आपको बता देते हैं डायरेक्ट नेक्स्ट पेज पे जो कि प्रोसीड होंगे हम।
जैसे ही आप लॉगिन करते हो ना तो आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा, यूज़र इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको अब छः स्टेप फिल करने, कंप्लीट करने। यहाँ पे सबसे पहला स्टेप रहेगा पर्सनल इन्फॉर्मेशन, फिर contact information, educational qualification, upload images, work experience, document डालने, एक्सपीरियंस है तो कोई बात नहीं, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे देखिए फिलहाल हमारी प्रोफाइल ज़ीरो परसेंट बनी हुई है। तो यहाँ पे ऊपर देखिए स्क्रीन जो दौड़ रही है इसमें भी बताया गया है। तो हम एक दूसरा जो कि डाउनलोड कर रहे थे जो कि होता है यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर, बट वो चल नहीं रहा है हमारे फ़ोन में, तो हम टिक मार करके आपको बता देते। जो भी यहाँ पे स्टार स्टार दिया हो ना, ये सारे के सारे मैंडेटरी फील्ड है। और please enter the field carefully as the can not be changed once saved. क्योंकि यहाँ पे हैश हैश दिया गया ना जिस चीज़ के आगे, एक बार आपने फिल कर दी फिर चेंज कभी नहीं होंगे, सिर्फ ये एक ही बार होंगे, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा, थोड़ा सा मैं आपको बड़ा करने की कोशिश करता हूँ। आप वीडियो की क्वालिटी थोड़ा इंक्रीज भी कर सकते हो यहाँ पे थ्री डॉट पे जाके इस साइड वाली साइड पे। तो यहाँ पे जो कि राइट साइड पे थ्री डॉट पे यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पिक्सल करना, आप सेवन ट्वेंटी या वन एटी पिक्सल पे हम इसको अपलोड करेंगे वीडियो को। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेंट नेम, तो यहाँ पे देखिए इसमें आपको मिस्टर चूज करना है। यहाँ पे देखिए चल नहीं रहा है शायद मेरा मोबाइल फ़ोन थोड़ा सा। तो यहाँ पे देखिए आ गया डॉक्टर आ गया, ई आर आ गया, मिस्टर आ गया, मिसिज क्या है आपका, देखिए एम एस है, प्रोफेसर है। तो हम लोग तो एम आर ही यहाँ पे कर रहे हैं, वैसे ई आर भी कर सकते हैं हमारे पास यहाँ पे, बट एम आर ही करना है हमने। तो डेट ऑफ बर्थ है, फिर यहाँ पे देखिए जेंडर है, फादर नेम है, मदर नेम है, मटेरियल स्टेटस है, मैरिटल स्टेटस है, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स है। तो अब मसा किसी की भी बॉडी में होता है तो मोल लिख सकते हैं, mole marks in back side and front side. अगर किसी का कट मार्क्स है तो कट मार्क्स लिख सकते हैं, कोई भी है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए domicile of H P, bonafide of H P, tenth and plus two from the Himachal Pradesh. Domicile का मतलब होता है अगर आपका परमानेंट एड्रेस हिमाचल प्रदेश में बोनीफाइड हिमाचली, तो आप सभी के पता ही है पच्चीस साल तक यहाँ पे रेजिडेंस होना चाहिए, साथ में आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि पर्टिकुलर सर्टिफिकेट बनता है। कुछ लोग होते हैं जो जॉब वगैरह हिमाचल प्रदेश में करते हैं, उनके पेरेंट्स और परमानेंट हिमाचल प्रदेश में रहते हैं, बट बोनीफाइड नहीं, सर्टिफिकेट नहीं होता, तो यहाँ पे वो कर सकते हैं डोमिसाइल या tenth and plus two in Himachal Pradesh कर सकते हैं। अगर किसी के पास नहीं है आउटर स्टेट का तो उनको नन ऑफ these करना है, स्टेट बिलोंग फ्रॉम विच, तो यहाँ पे वो चूज करना है हिमाचल प्रदेश जो भी आपकी स्टेट आएगी। और कैटेगरी में, और सब कैटेगरी मैंडेटरी नहीं है, जिसकी है तो उसने करनी है। नेशनैलिटी यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसको हम यहाँ पे चूज ही कर देते हैं, बाकी ऊपर वाला हम बाद में भरेंगे थोड़ा सा जल्दी। रिलीजन यहाँ पे आपको चूज करना है, तो देखिए हम लोग हिंदू कर रहे हैं, जो भी आपका है। यहाँ पे माइनॉरिटी अगर है कोई यहाँ पे तो यस करना, वरना तो नो, हिंदू वाले माइनॉरिटी में नहीं आते हैं। बाकी are you registered with employment office अगर है तो ठीक है, यस, अगर नहीं है तो नो। इसमें माइनॉरिटी अगर मैं आप चूज भी नहीं करते तो भी कोई बात नहीं है यहाँ पे, बट यहाँ पे हम जल्दी से फॉर्म फिलअप करते हैं ना, ठीक है, ऊपर से नीचे, फिर हम आपको बताते हैं सेकंड स्टेप में जाके। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप मदर वगैरह के आगे भी यहाँ पे आपने चूज करना है कौन सा आपका है। देखिए फादर के आगे भी है, बट ये जो हैश हैश दिया गया एक ही बार ही होगा, फिर बाद में ये चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे हम लोग हिमाचल प्रदेश वाले कुछ चीज़ें हम यहाँ पे देखिए टिक टिक कर देते हैं डायरेक्ट सीधा ही यहाँ पे। तो यहाँ पे टेंथ एंड प्लस टू भी है और हम बोनीफाइड हिमाचली भी है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे हो नहीं रहा है। तो देखिए हम अब जल्दी से फॉर्म भर देते हैं ना।
तो देखिए हमने मैक्सिमम पूरा का पूरा यहाँ पे फर्स्ट स्टेप फिल कर दिया। तो अगर हम यहाँ पे देखिए एम्प्लॉयमेंट ऑफिस पे अगर यस करते हैं तो यहाँ पे हमारे से नंबर मांग रहा है, अगर नो करते तो नहीं मांग रहा है। तो हमारे पास है, हम यस कर रहे हैं तो हम इसको फिल कर देते हैं ना थोड़ा सा यहाँ पे। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे आगे जाएंगे तो हम डाल देते हैं यहाँ पे हमारा एम्प्लॉयमेंट नंबर एक्सचेंज का वन नाइन ज़ीरो। तो यहाँ पे देखिए हमने पूरा फॉर्म फिलअप कर दिया है जो कि स्टार्टिंग वाला स्टेप है। तो यहाँ पे जब हमने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज पे यहाँ पे रजिस्टर पे यस किया तो यहाँ पे इसने नंबर मांग लिया। अगर आप नो करते तो नहीं मांगेगा। अगर आपके पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नंबर है तो यहाँ पे आप फिर उसको डाल दीजिएगा और फिर यहाँ पे नेक्स्ट आपको करना है प्रोसीड। तो हमने पूरा का पूरा फिल कर दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास domicile of H P, bonafide H P, tenth और प्लस टू हिमाचल प्रदेश है। तो हमने ये सब कुछ चूज कर लिया। कैटेगरी हमारी डब्ल्यू एस है, बाकी सब कैटेगरी हमारी कोई भी नहीं है। तो अब हम सबमिट करते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे देखिए अब हमारे पास एक बार रिव्यू करने के लिए इसने पूछ लिया है। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नंबर वगैरह मैच कर सकते हैं आप, पूरी की पूरी डिटेल जो आपने भरी है सही है गलत है। तो यहाँ पे वन नाइन ज़ीरो, तो यहाँ पे बिल्कुल सब कुछ करेक्ट है, माइनॉरिटीज़ हम लोग नहीं है। तो अब हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे आगे प्रोसीड, सेव एंड नेक्स्ट। तो यहाँ पे एक बार ये पूछेगा आपको कि आप इसको सेव करना चाहते हैं तो हम यस कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे हो चुका है फिल। अब हम आगे सेकंड स्टेप में। तो अब यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी आपको बताएंगे जो कि आपने स्टार्टिंग में भरी है। अगर आप इसको एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं, हम बिल्कुल भी इसको एडिट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे फिर आपने अपना कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है जो कि मैंडेटरी है, फिर पिन कोड डालना है, फिर स्टेट पूछी गई है, फिर डिस्ट्रिक्ट पूछी गई है, फिर परमानेंट एड्रेस पूछा गया। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा आपको ब्लर कर देंगे क्योंकि अपनी ईमेल आईडी और जो कि मोबाइल नंबर हम आपको शो बिल्कुल भी नहीं कराएंगे। तो यहाँ पे देखिए अब हमने अपना कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भर दिया। यहाँ पे अगर सेम है तो यहाँ पे आपने टिक कर देना, परमानेंट एड्रेस भी ऐसा ही है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पहले पूछेगा, अगर डिफरेंट है तो आपने फिर नीचे परमानेंट एड्रेस खुद से डालना है। बट हमारे केस में सेव है तो हम यहाँ पे कर रहे हैं इसको टिक, हमने कर भी दिया टिक। तो अब हम कर रहे हैं प्रोसीड सेकेंड वाला स्टेप भी, नेक्स्ट के लिए जा रहे हैं, थर्ड के लिए। तो यहाँ पे फिर से पूछ रहा है एक बार, are you sure do you want to save information, तो यस करना है आपने।
तो यहाँ पे देखिए गाइस हमें थर्ड स्टेप में तो हमने टू स्टेप कंप्लीट कर लिए थे। तो यहाँ पे सिर्फ एक ही जगह डॉक्यूमेंट आपका अपलोड हो रहा है जो कि टेंथ का हो रहा है, यहाँ पे सर्टिफिकेट अपलोड, बाकी कोई भी डॉक्यूमेंट फिलहाल अपलोड नहीं हो रहे, वो होंगे आपके लास्ट में सिक्स कॉलम में, ठीक है। तो हमारी हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट बता रहा है, बट फिर भी हमने अभी अपना डिप्लोमा और डिग्री ऐड नहीं किया, वो आपके सामने हम ऐड करते हैं। टेंथ और प्लस टू हमने ऐड कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए ऐड क्वालिफिकेशन पे कर देंगे।
तो यहाँ पे देखिए इन्होंने बोला है कौन सा आपने चूज़ करना है, तो यहाँ पे हमने डिप्लोमा चूज़ करना है। अगर आप जैसे टेंथ चूज़ करते हो ना तो यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट चूज़ की ऑप्शन आ जाती है, चूज़ फाइल की आ जाती है नीचे। बट जब आप जैसे ही डिप्लोमा या प्लस टू करते हैं ना तो यहाँ पे ये गायब हो जाती है, देखिए नीचे से गायब हो गई। तो वैसे ही आपको टेंथ तो मैंडेटरी है अपलोड करना, बाकी आपके डॉक्यूमेंट इजीली अपलोड हो जाएगा। कैसे करना है तो अब मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पे देखिए चूज पे नीचे आपने पहले फॉर्म भर लेना पूरा, फिर चूज पे ऑप्शन कर लेनी है, तो वैसे आपने फाइल से चूज कर लेना है अंदर गैलरी से, ठीक है। तो फिलहाल हम डिप्लोमा की क्वालिफिकेशन यहाँ पे ऐड करते हैं। तो यहाँ पे हमने डिप्लोमा कराया, यूजी डिप्लोमा हम चूज कर लेते हैं क्योंकि हम यहाँ पे जो कि एसडीओ की वैकेंसीज आई है उसके लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन स्पेशलाइजेशन, तो उसमें सिविल इंजीनियरिंग आ गई, अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा कर लिया। बाकी यहाँ पे नेम ऑफ बोर्ड कर देंगे, तो कौन से बोर्ड से करी है, तो यहाँ पे देखिए एचपी तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला कर दिया हमने। तो हम जल्दी जल्दी से इसको भर देते हैं। तो यहाँ पे हमने नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन भी लिख लिया है। सब्जेक्ट नेम काफ़ी लिखने होते हैं डिफ़िकल्ट, काफ़ी सारे हैं, बट हम थोड़े से ही लिखेंगे जो भी हम लिख सकते हैं। सॉरी गलत लिख लिया यहाँ पे, सर्वेइंग हो गया, फ्लूइड मैकेनिक्स हो गया, बीसीएम हो गया, सॉरी बीसीएम तो शायद डिग्री में होता है। यहाँ पे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन आ गया, कंस्ट्रक्शन मटेरियल आ गया, सॉइल इंजीनियरिंग होता है या सॉइल मैकेनिक्स होता है, अभी मैं भूल गया हूँ। इसमें सब्जेक्ट काफ़ी सारे थे, सॉइल को हम छोड़ देते हैं, यहाँ पे हम कर देंगे इरिगेशन इंजीनियरिंग हमारा था, तो एसएसटी कर दिया, आरसीसी कर दिया। बाकी कौन से थे, अर्थक्वेक वगैरह भी थे, काफ़ी सारे थे, तो इतने काफ़ी हो गए सब्जेक्ट, हमने जितने भी लिखने थे वो लिख लिए हमने। बाकी यहाँ पे रिज़ल्ट का लिख देते हैं पास, तो यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग आएगी, कौन सी थी, 2015, ठीक है। तो यहाँ पे परसेंटेज 66%, सर्टिफिकेट नंबर, तो देखिए जो भी डिप्लोमा वाले हैं ना, तो यहाँ पे चार डिजिट वैसे दिए हुए हैं, वो आएगा नहीं, तो हमारा ए बटा है जो कि ए बटा सोलह दिया है यहाँ पे, फिर 59 जो कि आगे दिया हुआ वैसा ही आपने भरना है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, वरना तो ये गलत बताएगा। अगर आप चार डिजिट लिखते हो तो बटे में भी आप यहाँ पे लिख सकते हो, एडिट कर सकते हो।
तो यहाँ पे हमने भर दिया। सर्टिफिकेट इशू डेट सबसे इम्पोर्टेंट है, ये हमने एक बार गलत भर दी थी, फिर से हमें भरना पड़ रहा है ये, उसी वजह से, वरना तो हम आगे प्रोसीड हो चुके थे, क्योंकि हमने गलती से 2019 यहाँ पे कर दिया था। तो यहाँ पे देखिए अब बोला है सेव करने के लिए, एक बार एंड में भी रिव्यू हो जाती है आपकी जो भी आपने क्वालिफिकेशन भरी है। तो यहाँ पे यस, तो यहाँ पे देखिए कॉलेज हम बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करेंगे जी, जो अगर आपको कॉलेज के यहाँ पे गलती से भी नाम दिखाई दे रहे हैं, हमने कॉलेज से कॉलेज से क्वालिफिकेशन करी है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा बिल्कुल। चलो डिप्लोमा के लिए तो ठीक है, बट जहाँ से मैंने डिग्री करी है ना, इतनी घटिया यूनिवर्सिटी थी, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ उसके बारे में। इतना मैनिपुलेट करते हैं कि शायद जिसने भी वहाँ से अगर कुछ भी कोर्सेज़ किया है तो उसको पता ही होगा। मैं तो बोलता हूँ आप वहाँ पे मत जाइएगा कभी भी भूल के। यहाँ पे नेक्स्ट अपने यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है। एग्रीकल्चर तो मत ही करिएगा वहाँ से, क्योंकि उनके पास अप्रूवल भी नहीं है, फिर भी वहाँ पे सीट्स भर रहे हैं, क्योंकि आपको बाद में प्रॉब्लम थोड़ा सा हो सकता है अगर इस यूनिवर्सिटी में आपने गलती से भी एडमिशन ले लिया। क्योंकि मैं वीडियो कट यहाँ पे शायद एडिट ना करूँ तो यहाँ पे आपको ये दिखाई दे जाए, क्योंकि मेरा घर ही वहीं पे है तो वहाँ पे चला गया मैं गलती से करने, बट आज पछतावा हो रहा है। तो यहाँ पे आ गया फ्लूइड मैकेनिक्स फिर से था हमारा यहाँ पे, एंड then यहाँ पे बीसीएम था हमारे पास, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मटेरियल, आरसीसी लिख देते हैं। डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर यहाँ पे था हमारे पास, डीएसएस। यहाँ पे काफ़ी सारे सब्जेक्ट थे वैसे। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन तो हमने लिख लिया है, और कौन-कौन से सॉइल मैकेनिक्स बचता है वैसे, जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग होता था डिग्री में आई थिंक. बाकी यहाँ पे डीसीएस था, डिज़ाइन ऑफ कंक्रीट भी था हमारे पास। इरिगेशन इंजीनियरिंग लिख देते हैं मेनली, वैसे बाकी सिविल का ही है ये, वैसे आईपीएच का तो है नहीं। वैसे डीएसएस कॉमन ही लगाया हमने यहाँ पे, कॉमा लगा लेते हैं। चलिए इरिगेशन इंजीनियरिंग हो गया, बाकी जियो टेक्निकल भी ऐड ही कर देते हैं। जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग काफ़ी हो गए इतने सब्जेक्ट्स, बहुत सारे हैं वैसे तो। Pass, year of passing 2018 first batch मेरा वैसे था वहाँ पे यूनिवर्सिटी के अंडर, बाकी उनके कॉलेज तो और भी है, वहाँ पे भी मैं मेरे फ्रेंड्स वगैरह पढ़ते थे, बट बिल्कुल ही बेकार क्वालिटी एजुकेशन देते हैं। और यहाँ पे हमें तो फेल भी कर दिया गया था इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में, बाद में 20 नंबर दे के पास आउट कर दिया।
तो यहाँ पे हमें कब दिया गया था डिग्री, मैंने अभी हाल ही में ली है, वैसे पहले इन्होंने दे दिया था बट हमें कोई भी इंटीमेशन, कोई भी लेटर सेंड नहीं करा था डिग्री लेने के लिए। तो यहाँ पे चौबीस बारह टू थाउजेंड नाइनटीन को इन्होंने दी थी, बट हमें कोई भी इंटीमेशन इसके रिगार्डिंग नहीं थी, तो हम कॉन्वोकेशन में नहीं गए थे, हमारे फ्रेंड्स वगैरह गए थे, तो यहाँ पे इस वजह से हम मिल भी नहीं पाए। ओ सॉरी, यहाँ पे परसेंटेज की सर्टिफिकेट नंबर की जगह मैंने परसेंटेज डाल दिया, आप गलत हो गया था। तो यहाँ पे ऐसे बता देता है ये गलत अगर कहीं पे हो जाए, वन सेवन अब करेक्ट हो गया, सेव क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखिए ये हो गया, सेव हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए सारा का सारा अभी हो गया। बाकी अगर बाद में भी एडिट कर सकते हैं अगर थोड़ा बहुत गलत भी हो गया, बट यहाँ पे हो गया। देखिए हमारी क्वालिफिकेशन ऐड होगी, अगर अदर्स एडिशनल क्वालिफिकेशन है तो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपने चूज करनी है कौन सी सी टी टेट अगर कुछ है तो हम कोई हमारे पास कुछ भी नहीं है, हमने नहीं करना है ऐड ये, बाकी हमने कर दिया है। बाकी यहाँ पे देखिए अपलोड्स में फ़ोटोज़ में जाना है आपने, फिर तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास चूज़ के ऑप्शन आएगी, फ़ोटोग्राफ आपके टेन के बी से अबव होने चाहिए और हंड्रेड के बी से बिलो होने चाहिए। पहले आप फ़ोटो को चूज कर लीजिएगा, फिर सिग्नेचर फाइल अंदर से चूज कर लेनी है आपने, फिर यहाँ पे अपलोड कर देना। मेरे पास एडिट के ऑप्शन आ रही है क्योंकि मैंने अपलोड कर दिए हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है आपने, उसके बाद नेक्स्ट कर दिया। तो यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो यस कर देना, तो आपने डाल देना है, अदरवाइज़ नो कर देना है। हमारे पास नहीं है तो हम नो कर रहे हैं क्योंकि हम कर रहे हैं फ़िलहाल अपेरेंटशिप। पे देखिए हम लोग लॉग आउट हो गए तो, तो फिर से हम एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करके यहाँ पे आए हैं। जैसे अगर आप भी लॉग आउट हो जाते हो तो एडिट प्रोफाइल पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस अगर है तो यस कर देना है, अगर नहीं है तो आपके पास है तो यस कर दिए और भर दीजिएगा। यहाँ पे हमारे पास नहीं है तो हम नो कर रहे हैं और सेव एंड नेक्स्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम बार बार लॉग आउट हो रहे हैं, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है इंटरनेट कनेक्शन में और थोड़ा सा आईपी एड्रेस वगैरह में। तो यहाँ पे देखिए ये आपकी सारी की सारी क्वालिफिकेशन आ गई, ये आपने यहाँ पे डालनी है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे ऊपर वाले डॉक्यूमेंट अपलोड कर दी हैं। यहाँ पे देखिए ये वाले जो ऊपर के डॉक्यूमेंट है दिखाई दे रहे हैं, इनकम सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा, ई डब्ल्यू एस अपलोड करना पड़ेगा, बोनीफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। बट आपकी ये ज़रूरी भी नहीं है उतने ज़्यादा कि आपको अपलोड करनी ही है हंड्रेड परसेंट, बट आपको टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना ही पड़ेगा, क्योंकि आप ये कर देते हो तो आपकी प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट बता देता। बट हमारे पास ये थे, हमने बनाए थे तो हमने यहाँ पे अपलोड कर दिए। ये हर किसी के पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे देखिए अभी हमने यहाँ पे ऐड नहीं किया, देखिए प्लस टू का नहीं किया है, डिग्री अपलोड नहीं की है बी टेक की। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी चीज़ें अभी फ़िलहाल हमने अपलोड नहीं करी है, तो फ़िलहाल हम वो अपलोड करेंगे, उसके बाद पेमेंट करके आपको बताएंगे। तो पेमेंट के लिए सिर्फ आपको यहाँ पे मैंने बताया आपको या तो लॉग आउट करना, जैसे लॉगिन हो जाते हो तो आपके पास आ जाएगा। तो फिलहाल हम इनको अपलोड कर लेते फिर आपको हम आगे की प्रोसेस बताते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए फ़िलहाल हमने डिप्लोमा अपलोड कर लिया। हम आपको एक चीज़ और अपलोड करके दिखा देते हैं, हम डिग्री अपलोड करके देते हैं। जैसे अपलोड पे हमने क्लिक करा तो यहाँ पे पास चूज़ फाइल पे आप क्लिक करेंगे तो कैसे आपके पास आएगा यूज़र इंटरफेस मैं आपको बता देता हूँ। अभी यहाँ पे क्लिक हुआ देखिए, तो फाइल्स पे हम जा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अपनी गैलरी में जहाँ पे भी जिस भी फोल्डर में आपने डॉक्यूमेंट रखे होंगे आपको वहाँ पे जाना है। तो हम यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं हमारी डिग्री पे। थोड़ा सा स्लो प्रोसेसिंग है, वीडियो काफ़ी लंबी हो रही होंगी, आप बोर हो रहे होंगे। यहाँ पे देखिए अब आ गई सिविल इंजीनियरिंग डिग्री, तो सेव पे हमने क्लिक कर दिया है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए अब सेव हो रहा है ये। तो यहाँ पे देखिए हमने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए सिर्फ प्लस टू को छोड़ के। तो इसको हम बाद में देखेंगे, इसको हम अभी नहीं करने वाले हैं अपलोड। तो फ़िलहाल हम जाएंगे बाकी चीज़ों पे जो कि अभी करेंगे हम फाइनल पेमेंट, ठीक है।
आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे प्रोफाइल कंप्लीट कर ली है अब पूरी की पूरी एडिट प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट, और ये भी बोल रहे हैं कि आपके हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है। तो उसके बाद क्या करना है, होम के बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है हमने। या तो आप लॉग आउट हो गए तो आपके पास डायरेक्टली ये ओपन हो जाएगा, अदरवाइज़ यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ जाएगी अप्लाई की। तो यहाँ पे देखिए नीचे आ गई है एडवर्टाइजमेंट नंबर और यहाँ पे अप्लाई की ऑप्शन आ गई नीचे, तो हम अप्लाई पे क्लिक कर रहे हैं। तो यहाँ पे बोला गया है इनके द्वारा, तो देखिए एम आई के लिए थोड़ा सा इन्होंने बोला गया क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए, तो हमने यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। तो सिविल तो फॉर्म भर के आ रहा है हमारा यहाँ पे ऐसा, तो हमने अब इस पे कर देना है अप्लाई। एक बार पढ़ लेना है अपने पूरा का पूरा सही है कि नहीं गलत है। एग्ज़ाम सेंटर अब यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं। तो देखिए अब हमने एग्ज़ाम सेंटर भी चूज कर लिया, एक ही एग्ज़ाम सेंटर दिया हुआ इनके पास शिमला, तो ये चूज हो गया है। बाकी अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह पढ़ लेते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। Domicile plus two etcetera, economical weaker section, Hindu minority नहीं है, बाकी एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह पूरा हमने आपको पहले ही बताया हुआ है। बाकी अपना विलेज एड्रेस वगैरह हम देख रहे हैं यहाँ पे, फ़ोटो वगैरह जो जो भी हमने अपलोड किया है, टेंथ और बी बी टेक क्वालिफिकेशन यहाँ पे आ गया, री अपलोड अपलोड डॉक्यूमेंट जो जो हमसे मांगे गए थे हमने अपलोड कर दिए हैं क्वालिफिकेशन के सारे के सारे। यहाँ पे टेंथ और प्लस टू सॉरी डिग्री यहाँ पे कंपलसरी थी, तो यहाँ पे हमने एक बार पढ़ लिया है। उसके अब बात कर रहे हैं हम I agree पे क्लिक, फिर करेंगे हम प्रोसीड।
तो यहाँ पे I agree हो गया है। Your browser not support PDFs, please scroll down up to last page document and accept the undertaking. तो यहाँ पे कर रहे हैं हम प्रोसीड।
वहाँ पे देखिए हमारे पास ब्राउज़र की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी तो हमने यहाँ पे चेंज कर दिया। पहले हम गूगल क्रोम में भर रहे थे, तो अब हमने फायरफॉक्स जो कि होता है उसको आप यूज़ करिएगा, क्योंकि वहाँ पे सबमिशन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा सबमिशन का एप्लीकेशन। गूगल क्रोम में शायद आपके पास ना आए, किसी किसी के पास, जिसके पास आ रहा है अच्छी बात है, जिसके पास नहीं आ रहा है तो आप फायरफॉक्स में जो कि फाइनल स्टेप है वहाँ पे कंप्लीट कर लेना। तो ठीक है, ये आपका फायरफॉक्स जो कि मोजिला है, मोजिला या फायरफॉक्स क्योंकि ब्राउज़र आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर में, उसको डाउनलोड करके आप पेमेंट का ऑप्शन करिएगा चूज़, ठीक है। तो जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हो तो उसके बाद आपके पास ऐसा आ जाता है, देखिए I are sure you are want assistant engineer final submission of the allowed to change edit therefore yes हम कर रहे हैं। जो भी अदर कैटेगरीज के हैं उनके लिए सौ रुपये फीस रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नंबर व्यू एप्लीकेशन, तो हम एप्लीकेशन व्यू हमने कर ली है, पे लेटर यहाँ पे हम सबमिट कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद फिर से इन्होंने बता दिया कि I are sure you want to proceed to payment, तो हम यस कर रहे हैं। तो यहाँ पे रिडायरेक्ट कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन दी है, ई बैंकिंग एक मैनुअली ऑप्शन दी है। तो देखिए ई बैंकिंग में आपके पास क्या क्या ऑप्शन आती है, तो यहाँ पे देखिए S B I net banking, P N B banking, union banking, UCO bank. तो यहाँ पे देखिए हम लोग चूज कर रहे हैं net banking, debit card, credit card, U P I, pay U I, जो कि पहली वाली ऑप्शन है, ठीक है। बाकी यहाँ पे मैनुअल में मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कौन-कौन सी ऑप्शन आती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक क्लिक में प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप ई बैंकिंग ही चूज करिएगा। वैसे मैनुअली का हमारे से क्लिक नहीं हो रहा है तो हम इसको करेंगे भी नहीं, हम डायरेक्टली यहाँ पे ई बैंकिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पे यू डेबिट कार्ड वाली ऑप्शन हम चूज कर रहे हैं, ठीक है। तो हम अपनी डिटेल डाल देते हैं, तो हमने आपको ये शो नहीं करनी है। Are you sure वहाँ पे करते हो, उसके बाद debit card, credit card, net banking, UPI की ऑप्शन आती है। अब आप अपनी कन्वीनियंस से चूज़ कर सकते हैं। हम डेबिट और क्रेडिट कार्ड यहाँ पे चूज़ करेंगे। तो देखिए हमने अब पेमेंट कर दी है। डेबिट कार्ड से हमारे पास थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी तो हमने यूपीआई से पेमेंट करी है। तो यहाँ पे फिर उसके बाद हम इस पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ तो लग नहीं रहा है, बट फिर भी अब हम वहाँ पे HPPSC website पे जाके लॉगिन करके देखते हैं पेमेंट हुई है कि नहीं हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पेमेंट का स्टेटस अभी भी पेंडिंग बता रहा है, बट हमने online पेमेंट कर दी है। अभी थोड़ी देर शायद बैंक से कंफर्मेशन इनको नहीं मिला है, तो हमने यूपीआई के थ्रू दी थी पेमेंट, तो बाकी थोड़ी देर बाद पता चल जाएगा। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो लगे लाइक और शेयर आज में इतना ही, धन्यवाद।